सिर्फ दो भूंद गरम पानी के साथ और सिर से लेकर पैर तक आपके सरीर का हर रोग जड़ से खतम हो जाएगा चाहे वो रोग कितना भी बड़े से बड़ा हो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे चमतकारी नुस्के को लेकर आए हैं जिसकी सिर्फ दो भूंद आपके सरीर में चमतकार कर देंगी और आपके पूरे सरीर को निरोगी बनाने का काम करेंगी दोस्तों जो काम महंगी से महंगी दवाईयां भी नहीं क डाइबटीज, अस्थम, खांसी, नजला, जोडों का दर्द, बदन का दर्द, कैंसर, टिडनी, गुर्दे की पत्री, मुतराशे के रोग, मर्दाना कमजोरी, बालों के रोग, मोटापा, यादास्त को बढ़ाने, मुहासे, सुंदर चहरा, अजीयन, उल्टी, तेजाब, लिकोरिया, आदी गंबीर बीमारियों से, एक साथ निजात दिलाने में, ये नुस्खा बहुत अधिक चमतकारी है, और दोस्तों, आज की सुड़े में, हम जिस नुस्खे की बात कर रहे हैं, वो है दोस्तों, कलोंजी का तेल, दोस्तों, यह अनमोल चमतकारी के दवा, ब् वजूद दो बेहद परभावकारी तत्त, थाइमो की उनों और थाइमो हाइडो की उनों में विसेज हीलिंग परभाव होते हैं, ये दोनों मिलका इन सभी बीमारियों से लड़ने और आपके सरीर को हील करने में मदद करते हैं, आपके पूरे सरीर को निरोगी बनाने में म दवा नहीं है बलकि इन घंबीर बीमारियों के लिए इसके खोज हजारों वर्स पहले हो चुछकी हैं जिसके बाद इस दवा पर विज्यान के अब तक बहुत सारे सोध हो चुके हैं जो विबिन बीमारियों के लिए ब्लैक सीड ओयल को एक बेहतरीन घरेलू दवा साबित करते हैं। दोस्तो, 2012 में इजिप्ट में हुए एक सोध कैंसार सहद और कलुंजी, ब्लैक सीड ओयल, टूमर रोती तत्तव इनके अंदर मुझूद होते हैं। जो कैंसर कोशिकाओं की एनियंतरित वरीदी को रोकने में बहुत अधिक सक्सम है। वहीं, 2013 में मलेशिया में हुए एक रिसर्च के अंसार ब्रेस्ट कैंसर के लिए थाइमो की उनोन को का प्रियोग एक दिरकालिक इलाज के लिए किया जाता है। दोस्तो इसमें मुझूद थाइमो की उनोन एक बायो एक्टिव कंपाउंड हैं जो एंटियोक्षिन, एंटिन्विल्मेंटरि और एंटी कैंसर कारक है। इसमें वे चुनिंदा साइटो टोक्सिक प्रोपर्टी मुझूद हैं जो कैंसर को सिखाओं के लिए घातक हैं जबकि समाने को सिखाओं को कोई भी नाकरातमक परभाव नहीं डालती। तो दोस्तों आपको इन सब बिमारियों पर महंगी महंगी दबाईयों के लिए पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं हैं। आप सिर्फ कलोंजी के तेल का परियोकर के अपने सरीर की हर बिमारी का इलाज कर सकते हैं। और अपने पूरे सरीर को बेल कोलन निरोगी बनाए रख सकते हैं। और दोस्तो अगर मैं बात करूं कलोंजी के तेल की तो इसका मुल्य भी एक सीसी का मुल्य सो रुपे से दो सो रुपे तक है और दोस्तो यदि आपने एक सीसी बाई कर ली तो वो आपकी छे महीने तक चल जाएगी यानि छे महीने की दवा का मुल्य सिरफ सो रुपे से लेकर 200 रुपे हैं इतना चमतकारी है और दोस्तो किसी भी वीमारी में आप कलुंजी के तेल का प्रियोग कर सकते हैं चाहे आपके सरीर में AD से लेकर चोटी तक कितनी भी गंबीर से गंबीर वीमारी हो आप इसका प्रियोग कर सकते हैं और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना सक दोस्तो आप इसका फ्यूग पानी या फिर दूद के साथ किसी भी तरीके से कर सकते ही तो चलिए आपको बताते ही कि इसके सेवन की बैस्ट विदी क्या है दोस्तो आपने करना क्या है दो बूंद गरम पानी में कलुंजी के तेल की डालकर आपने इसका सेवन करना है और आप आपने इसका सेवन हर रोच सुबह खाली बेट करना है। लेकिन दोश्टों यदि आपके सरी में बहुत सारी गंबीर बीमारिया हैं। जैसे आपकी कोलोस्टोल के समस्या अधिक है, हार्ट ब्लोक के जापको है, यदि आपको बहुत सारी बीमारियों ने जकड रखा है, जैसे बहुत सारे मेरभाईयों का सरीर होता है। तो उन्होंने क्या करना है? जब भी वो पूरा दिन में पानी बी, तो उनको हालका गुनगुना पानी बीना है, और उसके अंदर दो बूंद इस कलोंजी के तेल के डाल कर ही सेवन करना है। और यदि आप इसका सेवन रातरी को करना चाहें, तो कलोंजी का तेल रातरी को सोने से पहले दूद में भी दो बूंद डाल कर पिया जा सकता है। दोस्तो जितने गुन कलोंजी के अंदर होते हैं उतने ही गुन कलोंजी के तेल में भी हैं और दोस्तो कलोंजी के बारे में एक कहावत बहुत आदिक हैमस है कि मोत को छोड़कर सरीर की हर बीमारी का इलाज है कलोंजी के पास आप सरीर की किसी भी बिमारी का नाम ले सकते हैं और उसमें कलुंजी के तेल का प्रयोग कर सकते हैं सरीर की ऐसी कोई भी बिमारी नहीं है जिसके अंदर ये कलुंजी का तेल फाइदा ना करता है तो दोस्तों आप भी आज से ही कलोंजी के तेल का सेवन सुरू करतीची और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दीची तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लिस लाइक और शेयर जरू कीची इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीची और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकोन है उसको भी दबा दीची ताकि आपको हमारी सभी आने वली वडियो की नोटिकेशन आती रहे धन्यवादोश्तों